Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए कुछ Amazing Kitchen tips के साथ कुछ बढ़िया सी रेसिपीज़ भी लेके आई हूँ जो आपका वक्त भी बचाएगा और आपका काम भी आसान करेगा। फ्रेंड्स, थोड़ी सी भी वीडियो अगर पसंद आती हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए देर नहीं करते हैं, फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने sprouts ले लिए हैं, इसकी एक बढ़िया सी रेसिपी बताऊंगी। बहुत लोगों ने मुझे कमेंट करके पूछा था इसकी एक बढ़िया सी रेसिपी बताइए, तो आज लेके आई हूँ जो हेल्दी भी है, साथ में टेस्टी भी और झटपट बन भी जाएगी। तो इसमें मैंने मसूर दाल भी डाली है फ्रेंड्स, ये गिर गई थी मुझसे, तो कोई बात नहीं, आप जो भी sprouts यूज़ करते हैं उसका ये जो रेसिपी है वो इस रेसिपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको थोड़ा पानी डालते हुए मैं इसे पीस लूँगी, फाइन पेस्ट बना लेंगे। फ्रेंड्स, जो sprouts होते हैं वो हाई इन प्रोटीन होते हैं, फाइबर भी इसमें ढेर सारा होता है, तो sprouts खाने चाहिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं sprouts. और sprouts की अगर ऐसी बढ़िया सी रेसिपी मिल गई तो क्या बात है। तो दो बार मैंने इसे पीस लिया है और तीसरी बार मैं थोड़ा और डाल दूँगी। और इसके अंदर मैं डालूँगी फ्रेंड्स तीन चौथाई कप मैं डालूँगी सूजी। सूजी मोटी वाली है इसलिए मैं इसी में डाल रही हूँ। एक चम्मच अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट और तीन बड़े चम्मच मैं डालूंगी यहाँ दही। और इसमें भी थोड़ा सा पानी डालते हुए मैं ले लूँगी सारा दही और इसको एक फाइन सा पेस्ट बना देंगे फ्रेंड्स। सब चीज़ एक ही इसमें कर लेंगे ताकि बर्तन भी ज़्यादा ना हो और रेसिपी भी झटपट बन जाए। सुबह सुबह भी आप ये बना सकते हैं, तो सुबह के नाश्ते के लिए एकदम परफेक्ट है ये रेसिपी। थोड़ा पानी इसमें भी डाल दिया है फ्रेंड्स और चलिए इसे मिला लेते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा दरदरापन आपको दिखेगा इसमें, कोई बात नहीं, पर टेस्ट में बहुत ही बढ़िया। इसमें मैं डालूंगी दो चम्मच बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर और एक चम्मच मैं डालूंगी इसमें चावल का आटा, इससे थोड़ा सा क्रिस्पी होगा बाहर का लेयर। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, आधा चम्मच के करीब मैं इसमें हल्दी डाल दूंगी, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल दूंगी और आधा चम्मच मैं लाल मिर्च पाउडर डाल दूंगी और एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ काली मिर्च डाल दी है। फ्रेश कोरिएंडर यानी कि धनिया डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो सारी जो चीज़ें हैं एकदम बेसिक है जो हमारे घर पे अवेलेबल होती हैं। चलिए इसमें मैं डालूंगी चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, बट इससे टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। अब मैं इसमें डालूंगी इनो। झटपट काम करना है तो फिर आप इनो डालिए, आप बेकिंग सोडा का भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक पूरा पैकेट डाल दिया है और इस तरह से थोड़ा सा पानी डाल के इसको एक्टिवेट कर लेंगे। अब आपको जब इनो डालते हैं तभी आप फिर तुरंत ही इसे बना लें। इनो डाल के आप रखेंगे तो फिर ये ठीक से नहीं बनेंगे। तो चलिए मैंने यहाँ ये अप्पम पैन रेडी कर लिए हैं फ्रेंड्स, ये गरम करने रख दिया है। इसको ऑयल से एक बार ब्रश कर लेंगे। फर्स्ट टाइम आप ब्रश ज़रूर करिएगा, उसके बाद तो फिर ये इसी तरह से निकलते हैं। तो इस तरह से चम्मच के हेल्प से हम अप्पे को डाल देंगे। तो आपने सोचा भी नहीं होगा sprouts के अप्पे आपके मुंह में पानी आया या नहीं ज़रूर मुझे कमेंट करना, और आपको ये वाली रेसिपी कैसी लगी उसके लिए भी कमेंट करना। अभी तक वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से डाल दूंगी मैं और इसे अभी कवर करके एक मिनट तक हम इसे होने देते हैं। एक मिनट के बाद चलिए चेक कर लेते हैं। देखिए एकदम बढ़िया से ऊपर से भी थोड़े से ड्राई हो गए हैं। हम थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लेते हैं। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं ऑयल, पर मैं थोड़ा सा ब्रश करूंगी और इसे हम पलट लेंगे। जो सेंटर वाले होते हैं उसको आप लास्ट में डालिएगा और सबसे पहले पलटिएगा क्योंकि वहाँ टेम्परेचर ज़्यादा लगता है। तो ये टिप है आपके लिए। तो देखिए हमारे अप्पे रेडी है फ्रेंड्स। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे हरी चटनी के साथ या सॉस के साथ, मेयोनीज के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं, साथ ही में हेल्दी और न्यूट्रिशन से भरपूर। ऐसा नाश्ता अगर सुबह मिल जाए तो क्या बात है, पूरा दिन फिर आपको अटर पटर खाने की ज़रूरत नहीं है। और हेल्दी नाश्ता अब बहुत ही कम रेसिपीज़ आपको मिलती है जो झटपट बन जाती है। देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, अंदर आप देख सकते हैं परफेक्टली डन है ये। अगर आपके पास अपम पैन नहीं है तो आप छोटे-छोटे इसके चीले भी बना सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये वाली टिप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप देख लेते हैं। तो गाजर आजकल बहुत अच्छे और फ्रेश मिल रहे हैं मार्केट में और इसके हम गाजर का हलवा रेसिपीज़ बहुत सारी ट्राई करते हैं। तो इसको हम छील तो लेते हैं, वॉश भी कर लेते हैं, बट इसको काटने का भी एक तरीका है। कई बार गाजर के अंदर ये जो सफ़ेद भाग है ना बहुत मोटा होता है, तो आप इसको ज़रूर निकाल दें। क्यों निकाल दें? क्योंकि इससे क्या होता है, कई बार हम खा लेते हैं तो पेट दर्द की शिकायत हो जाती है। और दूसरी बात, जो रेसिपी अगर आप ट्राई करते हैं जैसे कि गाजर का हलवा, तो उसका जो गाजर का हलवा का कलर है वो इसकी वजह से डल हो जाता है, यानी कि रेड नहीं दिखता फिर। तो ये इसके लिए आपको ये जो अंदर का भाग है ना वो आपको निकालना है। फिर आप इसको ग्रेट कीजिए, कट कीजिए, जैसे चाहे वैसे करिए। कैसी लगी टिप कमेंट करिए। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ मैं आपको चटनी बताऊंगी बिना नारियल के, एकदम स्वादिष्ट, जो हर एक नाश्ते के साथ एकदम बेस्ट लगती है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ तेल डाल दिया है और यहाँ ले लूँगी एक छोटी कटोरी चना दाल। चना दाल को मैंने अच्छी तरह से पोंछ लिया है। आप चाहे तो इसको वॉश करके इसको सुखा कर भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसी तरह से इसको अच्छी तरह से पोंछ के मैंने इसमें डाल दिया है और इसे अब हम रोस्ट करेंगे। जब ये 70% रोस्ट हो जाए, 70 टू 80%, तब हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स वही छोटा कटोरी जो हमने चना दाल लिया था, उतनी ही मूंगफली डाल देंगे। हम यहाँ बिना नारियल की चटनी बना रहे हैं फ्रेंड्स। तो जैसे ही अब ये मूंगफली थोड़ी सी चटकने लगे, इसकी स्किन तुरंत ही उतरने लगती है फ्रेंड्स। ये देखिए आप देख सकते हैं इसके छिलके भी उतरने लग गए हैं। तब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग, ये डाइजेशन के लिए होता है। अदरक लहसुन डाल देंगे छोटे-छोटे टुकड़े इसके।
और इसे रोस्ट करते जाएँगे। दो रेड ड्राई चिली डाल देंगे इसमें। और यहाँ मैंने कड़ी पत्ता लिया है। ये ड्राई कैसे करना है इसकी टिप भी मैंने आपको बताई है। तो कड़ी पत्ता फ्रेश ले ले या आपने स्टोर किया है वो डाल दें। और इसी के साथ मैं इसमें डाल दूँगी सफ़ेद तिल एक टेबल स्पून। तो सफ़ेद तिल डालने के बाद मैंने तुरंत ही गैस को ऑफ कर लिया है। इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसको हम चटनी के फॉर्म में कर लेंगे। थोड़ा सा ही हम इसमें पानी डालेंगे और नमक और यहाँ लेमन जूस डालूँगी, फ्रेश लेमन जूस, और थोड़े से पानी के साथ ही हमें इसे पीस लेना है। तो देखिए एकदम गाढ़ा ये चटनी बनके रेडी है। इसे निकाल लेते हैं। थोड़ा पानी क्यों अभी मैं बताती हूँ। इसमें जार में फिर मैंने पानी डाल के पूरा ले लिया है, इसलिए अगर आप पहले ही इसमें पानी डालते तो फिर और ज़्यादा ये लिक्विडिटी हो जाता, लिक्विड हो जाता। तो चलिए अब ये चटनी तो रेडी है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है। इसका तड़का भी रेडी कर लेते हैं। तो ऑयल रेडी कर लिया है फ्रेंड्स, एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ ऑयल ले लिया है। और सिंपल सिर्फ हम सरसों और करी लीव्स का ही तड़का लगाएंगे फ्रेंड्स। कड़ी पत्ता भी डाल देंगे, फ्रेश कड़ी पत्ता, और इसको बंद कर लेती हूँ और तड़का लगा लेते हैं चटनी पर। तो देखिए स्वादिष्ट चटनी बिना नारियल के ये रेडी है फ्रेंड्स। हरी मिर्ची भी हमने इसमें यूज़ नहीं किया है और इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं हफ्ते दस दिन तक फ्रिज में, और ये बहुत सारी रेसिपी के साथ एकदम परफेक्ट लगती है। तो कैसी लगी आपको ये चटनी की रेसिपी, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको आज की अमेजिंग टिप्स, थी कि नहीं ये यूज़फुल, उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। और कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए भी कमेंट करिएगा। और हाँ, आप मुझे कोई भी फीडबैक और सजेशन दे सकते हैं चैनल पे आप क्या देखना चाहते हैं। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.